लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें 1989 में जम्मू और कश्मीर में आतंक वाद ने सोर पकड़ा अंगिनत बेगुना हमारे गए तब लाखों कश्मीरियों ने इज़त और जान बचाने के लिए कश्मीर छोड़कर अपने देश के दूसरे प्रांकों में ठिकाने ढूंडे लाखों लोग जम्मू और उसके आसपास के कैम्पों में रहने लगे कई कैम्प तो सिर्फ तम्मू के थे जहां लोग भगवान से दिनराथ प्रातना करते कि कब कश्मीर में अमन खायम हो और कब वो अपने घरों को लोड़ने है अरे आप लोग अरे मेरे बच्पन के दोस्त मेरे भाई महमद अली कैसे हो भाई अरे आज तो रशिलाल पंड़त के वारे ने आरे हो गए अरे राश्री बेटी पापा जब तक आप पूजा कर रहे थे मैंने तो इन्हें गर्मा गर्म चाय भी पला दी शाबाज बेटी प्रम रहा करता था ना तुम्हें अपने मेमानों को केसर का दूर पर रहा करता था केसर के खेत थे मेरे लेकिन आज इतना भी केसर नसीब नहीं के भगवान के माथे पच्छलिक लगा सको पापा किनया ये देखिए गुलार दीदी से राखिय भी बंदू आया थोड़ी सी देर हो गई क्योंकि इन बुड़ी मा को साथ लाना पड़ा कौन है ये बड़ी भी अरे ये मुझे श्री नगर में मिल गया था मैंने इसे कहा मुझे बंबई से जम्मू आने वाली गाड़ी में किसी से मिलना है तो ये मुझे ए मिलिटरी ट्रॉक में बिठाकर यहां ले आ लेकिन ख़बर मिली है कि वो आज नहीं कल आ रहा है पंडिक जी पाइसाब ने अपनी बेटी गुलनार का रिष्टा गुल्रो से तोड़कर बहुत अच्छा किया हाँ हाँ अच्छा कि अपनी माबाप के गोद में कम तेरे चाचा और मामा रोशनलाल के गोद में ज्याना के लिए तो इसमें क्या जूट है, इस्ली तुम्हें शेली नगरसे, अपने माम मजी में मिलने आई हूं कैप में मामा जी से मिलनाइ आई हूं और अपनी रोशनी से मिलने, क्यूं बिल्कुल. गुल्रोज भाय से नहीं हम से मिलने आई है तौंशनल, iしま जब तक कश्मीर में रूटी हुई खुशियां वापस नहीं आ जाती हूं, मैं शैनाई नहीं बजाओंगा जानते हो मुहमद अली, मने भी अपनी शैनाई बखसे में बंद कर रखी है लो रोशनलाल, इसका बखत को भी बंद कर दूँ जब तक कश्मीर में वालीशा जैसे राक्शल जिन्दा है, यहां खुशियों का शादी होता रहेगा अल्ला करे, कल मरता, आज ही मरे वालीशा वालीशा, खुदा हाफिर, भरे बास बास खामुशी से जाओ यह कौन सा खेल है भाईजान? मेरा बाई अलीशा, हमारे पास इंदुस्तानी फौजियों की वर्दिया है हाँ है, बहुत है तो बस अपने आद्मियों को ले जाओ, इंदुस्तानी फौजी बनाओ और इन सब लोगों को खत्म कर दो हिंदुस्तानी फौज बनाम होगी तभी तो पड़ों सी मुलक में माला माल करेगा क्यों कुल खाम। ठीक वलीशा, ठीक भाईजान, लोगों को मारा हम में और बनाम हुई हिंदुस्तानी फौज और कल इसी वज़े से सब पार्टियों ने सेरी नगर बंद करने का ऐलान किया है। कल तोड़ फोड़ होगी, लूट मार होगी और उस लूट मार में एक बहुत बड़ा हिस्सा हमारा होगा भाईजान हमारा। है ना ये खुशी की बात भाईजान। हाँ भाया वो तो टीक है लेकिन आज मैं बहुत उदास हूँ। बहुत उदास हूँ। आप उदास हैं। क्यों भाईजान क्यों। जब से रोशन लाल अपनी बेटी रोशनी को यहां से ले गया है। इसकी जिंदीगी में अंदेरा ही अंदेरा चा गया है। नजाने उस कमबखत मुंबति को मुझे चलने में क्या मिलता है अलीशाह। माँ! मैं तुम्हारी बेटी रोशनी को अपने बड़े भाई वलीशाह के लिए तऌफे के रूप में लेके जाऊँगा। तुम्हारे भाई को तुम्हारी लाश मिलेगी। तुम्हारी लाश.... सदून्लूओ... बशीरा.. जरा इनको नमोना तो दिखाओ बंद करो महत के सुदागरों यहूल की हुली बंद करो जैस्री राम कमीने चोड़ दो मेरी बेटी को कात्रों के हाथ मेरी बेटी को नहीं चूँ सकते रोशनी को तो हम लेके जाएंगे पंडित रोशनी गुल्रोश कि तमको जाना होगा मैंने बिटी गुल्रोश यह तुम क्या क्या रही है हाँ पंडित जी रोशनी को तो हम लेकर जाएंगे ही यह यह कौन क्या रहा है हाँ आपके जीगरी दोस्त मौहमद अली का बेटा गुल्रोश कह रहा है है मेरा भाई जो बच्पल से मुझे राखी बनवाता रहा एद पर यह दी देता रहा मुझे गुजरे रिष्टों को भूल जा और चलो हमार साथ तुम भी बदल गे भाई यह बदलते हालात के साथ सबको बदलना पड़ता है और अकर मन नहीं गई तो नहीं गई तो गोल यहां चलेंगी बारूत फटेगा अनकिन त्लाश होगी यहां नारे तद्गूर अल्ला अक्मर पापा गुल्गोस बाईनी तो कमाली कर दिया तो खेला किसकी गोल में है पेरे पापा की गोल में तुम जासे मुठी भरकतदार आसमान से बड़े हिंदुस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते पंदेट एट एट अपोल प्राओ तैंक्यू करेया मेंचन नाट भाईया रोश्णी दी कहां जा रही हो तोनल साब के पास मिलिटरी को बुलाने है अच्छा तुम लोग जीपे लेकर मुझे पुलवल रास्ते पे मिलो मैं रोश्णी को देखता हूँ जाओ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो कि मिल्टरी की जीप है तुम जो भी हो आ में अब यह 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 प्ना है कि हिन्दोस्थानी पजी हट जा अली शाह कि राफ्ते से हिंदुस्तानी फौजी रास्ते से हटते नहीं रास्ते से हटाते हैं कि अ कि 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 हुग हुग हुगी! फुग हुग थाक! साजी, अगर इस लड़की की जिम्मी की चाहता है, तो सामने आ। तेरा फौजी तो चूहा निकला, चूहा, घुस गयजर के मारे बिल के अंदर चूहाँ, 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 बच्ब सिर्वाईब अरोजों कर खिरक्षी ह data हुँ, हुआ झाओशी !! हु टाओशी हुआ बढ़़़। पाप बाप बाप पाप क्षस्टू आए हुआ कर बाप da मुद पाप पुआ आप आद झाल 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 इसको हिफाजर से बंद कर दो देखता हमुझे कौन बंद करके रखता इधर साजी तुझे छड़ूगा नहीं मैं वेल डन विजे थैंक्यू सार मैं उमीद भी नहीं कर सकता था कि इतर की खुश्बू में तर बतर रहने वाला आदमी इतना बड़ा जाब आज भी हो सकता है थैंक्यू वेरी माच जी शुक्रिया किस बात का करनल साहब मैंने जो कुछ भी किया अपना फर्द समझगर किया करनल साहब मैं तो समझ भी नहीं आता कि मैं इन दोनों नौजवानों का शुक्रिया कैसे अदा करूँ पंडिजी किसी बात की जिंता नहीं जब तक इस देश में गुरोज जैसे सरफरोश हैं हम जमीन तो जमीन आसमान पे भी जैहिन लिख देंगे देखो वलीशा अपने भाई अलीशा को बचा लो कैसे बाया अपने हाथियार डालकर नाई गुल्रोश नाई हमारे आतों में हाथियार तब तक रहेगा जब तक कश्मीर इंदोस्तान से अलग नहीं हो जाता अच्छा एक बात बता वलीशा क्या पांच हजार साल पहले कश्मीर कहा था इंदोस्तान में करेक्ट कश्मीर में जब एक हजार साल बुदुमत था तब कश्मीर का था तब भी हिंदोस्तान में ही था करेक्ट जब मोगनों ने हिंदोस्तान पर कब्जा किया मेरा मतलब अकबर जहांगीर के राज में कश्मीर का था हिंदोस्तान में पांचिजार साल पहले जब कश्मीर हिंदूस्तान में था, तो पांचिजार साल बाद भी कश्मीर हिंदूस्तान में रहेगा अल्लाहुआपकर गुरोश, ओए तु अमारे जस्मों को नहीं समझेगा देखो वलीजा, अगर हम अपने मुल्क पर अपना हक समझतें तो हमारे मुल्क का भी हम पे हक है, फर्ज है और फर्ज अदा करने में अगर मुसल्मान सबसे आगे नहीं तो किसी से पीछे भी नहीं रोश मुझे तो लगता है तू इंदोस्तानी फौच का पिट्थू है पिट्थू अबल तुम्हें हूँ नहीं और अगर मैं तुम्हारी बात मान भी लूँ तुम्हें पिटू हूँ अपनी फौच का तुम्हाई तरह दूसरे मुल्क की फौच का जर्खरीद खुलाम नहीं तेवे वली शाह, मैं उन लोगे मज़े नहीं जो खाए इस देश का और गाए उस देश का वली शाह, गुल्रोज ने तेरी क्या छुटी कर दी है अमोर शाह, मकान की छट को देकर कद बढ़ाए करू मिया खुदहाफिस, मज़े आ गया अकुमाद सखीरी, और सखीरी यह तो गई काम से शुचा सखीरी ना जागी हो, ना सोई हो ना हसी हो, ना रोई हो पुत्बन के बैठी हो किस खयान में खोई हो सखीरी मेरे नैना, वो मेरे नैना, नैना हुए बदमार सखीरी मेरे नैना, हाँ मेरे नैना, नैना हुए बदमार ना दिन देखे नारा, इन उसाजन की तलाज सखीरी तरे नैना, वो तरे नैना, नैना हुए बदमार सकीरी मेरे नैना हाई हाई नैना ओए होई नैना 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 हुए बजमाच पहले तो ये ऐसे नाचे ये नैन कही अटके नाचे बलके इनको बंद रखती मेरे यौवन की रक्षा करती फिर इपल ऐसा आया देमका बादर छाया खुल गई आखे आख शाजन को सामने पाया फिर पाते हुई हाँ फिर धरते हुई हाँ फिर धरते हुई आखाश सकीरी मेरे नेला हा मेरे नेला नेना हुए बगवाँ बिन साजन मुझे कुछ ना भाए बिन साजन मुझे कुछ ना भाए चेन पर जब साजन आए बिन साजन के दिन है काने साजन संग हर रात उजाने साजन मेरा दील धरम और साजन ही विश्वास सकीरी तर नेना हो तर नेना नेना हुए बगवाँ सकीरी मेरे नेना हुए बगवाँ ना दिन देखे ना रात इनको साजन के दिन हाज सकीरी तर नेना हो तर नेना नेना हुए बगवाँ तर नेना हुए बगवाँ तो है ना इनकी शादी हुई नहीं तो पर प्रॉब्लम क्या है अरे इनका पता बताओ बिना बहरात के इनकी डोली ले आऊ यह मुम्किन नहीं अजी हर ना मुम्किन चीज को मुम्किन करना गुलोश के बाय हाथ का खेल है अगर यह मुम्किन होता तो नहीं मैं मजबूर होता और नहीं शीतल शीतल, तो महतरमा का नाम शीतल है, आप दोनों के बीच में विलिन कोन है, हमारे खांदान का भूत काल, हमारा माजी, ओफ, ओई गिजी पिटी बाते, देखो यार, पहलियों में मत बात करो, सार सा बताओ, प्रॉब्लम क्या है, जिससे मैं भूलाने की कोशिश कर रहा हूँ, उसकी और याद मत दिलाओ, विजे, मैंने तुम्हे अपना भाई माना है, और भाई होने की हैसियत से, तुम्हे मेरी कसम, बताओ, आखिर बात क्या है, ये तब की बात है, जब मैं एंजिनिरिंग कॉलेज में था, छुटियों में कॉलेज के दोस्तों के साथ शिमला जाते हुए, मेडिकल कॉलेज के सूडेंट के साथ एक शॉपिंग आर्केड में मुलाकात हुई, जिसमें शीतल भी शामिल थी, आहाहा, क्या खुश्बू है, दो हजार की साड़ी और, दास हजार की खुश्बू, आहाहा, अबे निकल, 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 ये तो पुतला नहीं, सच मुश्मुश की लड़की है, ए मिस्टर, क्या है, जिन्दगी कदमों में है, ठुकराइए, और क्या खिदमत करूँ, फरमाईए, सरा उपर तो आईए, फरमाईए, अब मुँ इदर घुमाईए, फरमाईए, अब था पढ़खाईए, वो देखो, मेरा नाम बिंदिया है, और मेरा सिंधिया, क्याने कि आपका समन्द गौलियर महराजा के सिंधिया खराने से है, ने, ओ कहा राजा भोज और कहा गंबू तेली, वैसे हम सिंध के है, बटवारे में यहाँ है, मैं यहीं पैदा हुआ, लेकिन मेरे पिताजी ने प्यारे सिंध की याद में मेरा नाम स ये गविनदिया रख दिया, तोसब के लिए मतार प्यारे से, आपराने साथे सोअिधिया रख दिया, अई जैने का तोसैटा अई बटवारे से ने तोसो like today क्यों मुल कर एक क्यों होता है? व्ट दिस मैंतमेटिक्स मुथा है क्यो हेसा है की इसे है की बट चाली अट पने किस कौन है बही विलान यूवे थरके हमारी मैडम पर लाइन मारता है सर इस इस करेक्ट मैथमेटिक्स अब पर आल ही माई स्टुडेंट स्टॉप इट ठोट ला मुझा स्टॉप इट ऐसे सर फिरी लड़कों के मुह नहीं लगना चाहिए मुह नहीं लगना तो कले लग जाईए शड़ आप चली मैडम ट्रेन का वक्त हो गया है याद रखना छोड़ूगा नहीं विक्रम नाम है मेरा मंत्री सज्जनलाल का बेटा हूं मैं समझे आज कलके मंत्रियों की जंत्री जंता जान चुकी है चल फोट चलो विक्रम प्लीज छोड़ूगा नहीं याद रखना सिर्फ तुमारी वज़े से शोड़ रहा हूं अब मिलन कब होगा फ्रंटियर मेल तो चली गई मैं कितनी बार का चुका हूं कि पूरे होटल की बुकिंग अंजिनरिंग कालेज वालों ने करवाली है आप जाए मैं डैडी को फोन करके तुमारे होटल का लाइसेंस कैंसल कर रहा था अरे नहीं नहीं गोटुमेंदी लॉल जैन ऐसी शिराफत मत दिखाना मैं सबकी बुकिंग कैंसल करके आपकी बुकिंग करता हूं अरे सुनो किसकी बुकिंग कैंसल करने के बात कर रहे हो बुकिंग तो हम लोग इंजिनिर सिंधिया जी हमारे कमरे का है कमरा कौन सा कमरा कैसा कमरा हमारा होटल हाउसफुल है कमरा क्या, कोई बाथरूम भी खाली नहीं वैसे भी जिस होटल में बाथरूम के कौकरुज रहते हो हमें उस होटल में नहीं रहना वाट तो यू मीन? आइ मीन दा यू विरी मीन शाड़ आप विजय नाम है मेरा जीतना काम है मेरा माय फुट वैसे भी विखी के होते हुए शिमला के किसी होटल में तुम्हें कमरा तो मिलने वाला है ने? और हाँ हाँ क्या? अगर पूरे शिमला में तुम लोग गो रहनी की जगा मिलेगी तो वो होगी पुलीस टेशन अरे सुनो बच्चो इस जगडे जगडे में क्या रखा है? क्यों न दोस्ती आरे में कमरे के साथ साथ हम डीनर शेयर करें शट अप यू ठर्क एक बार होटल का बंदबस तो जाए फिर देख लूँगा चलिए सर आता हूँ बिंदिया जी जिंदिया जी फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद ओके बाई अलो होटल स्नोक्रेस्ट मैनेजर स्पीकिंग मैनेजर स्लीपिंग ने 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 श्पीकिंग हम CID के दफतर से बोल रहे हैं CID दफतर गुट मेंदी लालटाइन येस बोलिये हमें खुफिया ख़बर मिली है कि सब होटलों में बंब रखे गए हैं बंब? जी बंब और सब एक साथ फटने वाले हैं जल्दी से होटल खाली करवालो और बचने की सिर्फ एक ही जगा है कौन सी है? वो है पुलिस टेशन पुलिस टेशन? समझ गये? समझ गया अब भात भात की चीखे सुनाई देंगी जल्दी चलाओ बड़े दुख की बात है जिस देश में जांसी की इरानी तोपों से नहीं दरी उस देश की लड़कियां मम के डर से पुलिस इस्टेशन चलिया रही है मैं इंटर्नाशनल टररिस्ट बोल रहा हूँ पॉम ब्लास स्पेशलिस्ट तुम्हारे पुलिस स्टेशन के बातरूम में बम रखा गया है जो अब फटा और अब फटा इंस्पेक्टर साब क्या हुआ? फटने वाला है क्या? बम बम भागो जल्दी भागो आप बम फटने वाला है बम तो अल्रेडी फट चुका है बिर्दिया जी कहा? एक हिरोशिमा में फटा था अब मेरे दिल में फटा है आपको मजाग सूज रहा है सचमच पुलिस्टेशन में बम फटने वाला है भागो वो तो आदले का बदला था मतलब? मतलब आपको होटेल से निकालने के लिए और पुलिस्टेशन में रात बिताने के लिए हाँ हाँ वो हमारे हीरो विजय का कमाल था वो देखो हाँ तुम? जी तो रात पुलिस्टेशन में किस ने गुजारी? तो ये सब तुम्हारी चाल थी? दुश्मनी का मज़ा तो आपने चखी लिया है एक बार यारों की यारी का मज़ा भी चखलो जिंदगी भर मुह स्वादी रहेगा स्वाद? स्वाद तो मैं तुम्हें चखाऊंगा ये मत भूलो कि मैं मिनिस्टर का बेटा हूँ चले मैं इस हाल में बाजार से कैसे गुजर सकती हूँ मैं यही रुपती हूँ प्रीज मेरे कप्रे लेकर आजाओ उसको मैं बाद में देख लूँगा फिकर मत करो सिंधिया जी तो फिर मुलाकात कब होगी? रात के बारा बजे लवर्स पॉइंट पे हम सब चलेंगे और तुम हमारे साथ चलोगी मैं? हाँ लवर्स पॉइंट पे मैडम और सर का ड्रामा देखने शायद लवर्स पॉइंट पे लव हो जाए ए मिस्टर विजे नाम है मेरा जीतना काम है मेरा मुझसे क्या जीतना चाहते हैं आप मैं आपसे आपका दिल जीतूँगा मैडम मेरे दिल ने आपके दिल का X-ray कर लिया है और आपका दिल बिलकुन खाली मकान है जो सिर्फ मेरे लिए बना है My foot हम काटा फैंके और मचली ना फसे ऐसा हो ही नहीं सकता मतलब? हमें दाल गलानी आती है मिस्टर, अवल तो मैं डाल हूँ नहीं अगर हूँ भी तो वो डाल नहीं जो दूसरे की हनी में कल जाए बारा बजे लवस पॉइंट लवस पॉइंट पर मैं मैं कभी नहीं आऊंगी मेरे दिल की खड़ी कर तिक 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 तो बजे रात के बारा है तेरी याद ने मारा मेरे दिल की खड़ी कर तिक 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 तो बजे रात के बारा है मेरी याद ने मारा है बिंदिया जी कही है सिंदिया जी आप तो ऐसी तयार होकर आ रही है जैसे अमेरिका जा रही है मुझे अमरिका के साथ-साथ आफरीका भी बहुत पसंद है मतलब इस मुखडे से प्यार हो गया है गुरुजी चले आप तो आप वो भी पकड़ी गई कहा पकड़ में आ रही है कौन पकड़ी गई बताओ बताओ लो मचा गली में शोर लो मचा गली में शोर बडोसन पकड़ी गई लो मचा गली में शोर बडोसन पकड़ी गई ये खबर है चारों और बडोसन पकड़ी गई लो मचा गली में शोर बडोसन पकड़ी गई ये खबर है चारों और बडोसन पकड़ी गई बडोसन पकड़ी गई बडोसन पकड़ी गई बडोसन पकड़ी गई जब शाम धली नाजुक सिकली विर्हा में जली मिलने को चली चुपके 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 वो पहुच गई साजन की गली वो आगे बढ़ी वो आगे बढ़ा वो और बढ़ी वो और बढ़ी वो और बढ़ा चनक गया गोदी का जूडा बढ़ गई धरकन खुल गया जूडा खुल गया जूडा, अभी बंधी न प्रेम के टोर, पड़ो सन पकड़ी गई नो मचा कली में शोर, पड़ो सन पकड़ी गई पड़ो सन पकड़ी गई शोरू हुआ जब प्रेम ड्रामा, अंग अंग में हुआ हांग दामा शोरू हुआ जब प्रेम ड्रामा, अंग अंग में हुआ हंगामा सास सास से जब टकराई, तन कर ली उसने अंगराई ये रहन सकी, वो रहन सका, तुछ कहन सकी पट गई वो इसी बहाने, लगी साधन का प्यार चुराने चोरों को पड़ गए मूर, पड़ो सन पकड़ी गई जो मचा गनी मेशो, पड़ो सन पकड़ी गई ये खबर है जारों को पड़ो सन पकड़ी गई जारों को पड़ो सन पकड़ी गई जारों को पकड़ी गई जारों को पकड़ी जारों को पकड़ी गई ये सावन में हर्याली हो ये पकिया है मैं माली हूँ ये फूल है और मैं डाली हूँ मैं इस गुलाब की लाली हूँ मैं इश्ट का अगर दसहरा हूँ तो हुसन की ये दिवाली है तुम भी किसी से दिल को लगा लो और बाहों में बाहे डालो फिर कभी न करोगे शोर करो सन पकड़ी गई तुम कितनी करो अपील या तो दलील करो अकील तुम लाखन कालो जोर लगा लो जोर लगा लो जोर हम फिर भी करेंगे शोर परो सन पकड़ी गई पकड़ी गई पकड़ी गई ये खबर है चारो और परो सन पकड़ी गई तुम मचा गली में शोर परो सन पकड़ी गई परो सन पकड़ी गई परो सन पकड़ी गई परो सन पकड़ी गई शीतल जी होटल के बैर ने मुझे आपका ख़त दिया कि आपने मुझे यहां बुलाया है यूँ तो धड़कने को दिल रोज धड़कता है लेकिन जैसे कल से धड़क रहा है उससे पता लगा कि महबत की धड़कन क्या होती है आपने चौदवी के चांद से चेहरे को छुपा क्यों रखा है जड़ा चेहरा तो घुमाईए तुम हाँ मैं तुम्हें चिठी मैंने शीतल के कहने पर भेजी थी अब है बिना हैंडल के बैट जूट की बोलता है जूट नहीं सच बोलता हूं मैं और सच यह है कि मेरी शीतल ने मुझसे यह भी कहा कि रात के गाने के छेड़चाड में जिस विजय ने मेरे बदन को छुआ उसकी हड़ियां चूर चूर कर दो शीतल ऐसा नहीं कह सकती शीतल न ऐसा ही कहा है लड़कियों के नाम का सहरा लेने वाला नामर्द होता है नामर्द मार इसे दोर दो इसकी हड़ियां इनी हातों से तुने मेरी शीतल को छुआ देख यही हैं वो हाथ जिन्होंने शीतल को छुआ था हराम खोरो मैंने तुम्हें पैसे मार खाने कले नहीं मार निकले दिये हैं खेले हैं ए राम रुक जाओ रुक जाओ यह मार मारी बंद करो प्लीज यह मार मारी तब बंद होगी जब तुम्हारा यह खरीदा हुआ कातिल मरेगा यह तो मैडम शीतल पूछो इससे तुम्हे मुझे मारने के लिए इसे भीजा था यह जूट है वीजे इस होटल के बये ने मुझे सब कुछ बता दिया है तुने ऐसे का यह सर मेने सब कुछ बता दिया तुमने इसे पांसार रव पे दिये और उन कातिलों को पाँच हजार, क्योंकि मैं विज्य से प्यार करने लगी हूँ शीतल, बक्वास मत करो मैंने कहा था ना आप जहान जहाँगे, हमें वहाँ बहाँ काओगे लिपड़ जाते हैं वो बिजली के डर से या इलाही ये घटा दो रोस्तो बर से मैंने कहा था ना हम जिंदगी में पहली बार काटा फेंके और मचली न फसे ऐसा नहीं हो सकता हमें दाल गलानी आती है मिस्टर अबल तो मैं डाल हूँ नहीं अगर हूँ भी तो वो डालने जो दूसरे की हांडी में कल जाये वाह क्या बात है वैसे अज जो कुछ भी उसके लिए माफी मांगती हूँ मैडम माफी भी कोई मांगने की चीज है अरे अगर कुछ मांगना ही है तो अपने इस मांग के लिए मांगिए अगर सिंदूर नहीं तो इसे विजय अपने खून से भर देगा बहुत गुस्ताक है आप सुनिये जी आपने मुझे गुस्ताक कहा जी हाँ, बहुत गुस्ताक है आप गुस्ताक कहके मुझको आप गुस्ताक ही कर गए थोड़ी हमसे हुई, थोड़ी आप कर गए मतलब पडोसन पकड़ी गई पडोसन तो पडोसन, पडोसी भी पकड़ा गया अजी सुनिये, फिर मुलाकात कब होगी देखा जाएगा, देखा क्या जाएगा अभी तो मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो रहा है कुमने भीगी कुई जुलकों से जो जटका पानी जुमके आई खटा तूटके बरसा पानी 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 जाल राप्टारा आ जाल कर दो कर दो कर दो मुदर्धू कर दो ओ़्नした छो पाल्ध। आंगु पांगु मे ऐो मंदु रहा तेना मेरा संगु पानी ओ पानी ओ पानी ओ पानी पानी अंग पांग में यो मंग हो तेरा मेरा संग हो तो प्यास्ती खतम हो कहानी ओ जानी होटों के पयामने तु जो बाही धामने तो सच जाए सचना की रानी पानी ओपानी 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 एक तो बादर आवारा है उस पे पबन आवारा है मैं दोनों के सदके जिसने मेरे दिल की जानी आई जट पत है वरी नट खत है बरखा की रुत मस्तानी पानी ओ पानी ओ पानी ओ पानी ओ पानी पानी तन भीग जाने दे, मन भीग जाने दे, उन दे जरा सी मन मानी पानी और पानी और पानी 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 नहरों जितनी उमर हमारी जल पर लिखी पानी लेहरों जितनी उमर हमारी जल पर लिखे पहानी पल दो पल जी भर के जीने पल की किसने जानी जोरी एक दूजे में भूल जाने हो एक दूजे में खुल जाने से कि जज़ को हो है रानी पानी जाइवर जी मेरा समान उपर कमरे में भेज़ दादा जी पिता जी मा आप सबको विज़े का प्रणाम अरे तीनों को प्रणाम किया ना किसने कलेजे से लगाया और नहीं आशिरवाद दिया तताजी पच्पुच पद्दधाजी पच्पुच मा पच्पुच अब आप तिनो ने ये पच्पुच के क्या रट लगा रखी है अरे ये पच्पुच तेरी ही सुलवाई हुई फुलजडी है जिसने हम तिनों को चक्कर बे ढाल रखा है पुछ्पुछ। हा पुछ्पुछ। अरे बौतिझे अगर तु दादाजी का सक्चा दोस्त है तो मुझे बता दे कि ये पुछ्पुछ है क्या। हुआ graduated तो यारए है 갓 अरे बड़े पुछ पुछ यार भड़े पूछ पुछ तो मिन दड़ पुछ की पकी दोस्ती है तो बाप बेटे की इस ली मज़े बताईए इसने पुछ पुछ का मतलब किया बठाए गदा औरकी कि इसने का अगा कि मया है अरे बैटी की मा हूँ, आपको उसकी कसम, मुझे बताइए ना कि पुछ-पुछ का मतलब क्या है अरे बहुत नहीं पुछ तो अच्छा नहीं, बताइए ना अच्छा, कान लाओ, जाए पुछ-पुछ का मतलब है पप्पी मा तुम कितनी भोली हो दादा जी सुनिये अगर यह सारी दुनिया पुछ-पुछ का खेल खेले तो नहीं कहीं जंग होगी और नहीं अटम बम फटेगा बस हर तरफ पुछ-पुछ होता रहेगा अरे पुछ-पुछ के चेंपियन हमारी होने वाली बहु का नाम क्या है शीतल शीतल और जात दादा जी वहां पुछ-पुछ से फुरशत ही पढ़ी जो जातपात पता करता सही जा रहे हो पोते यह जातपात से करना ही क्या है यह जातपात के जगड़े तो हमारे देश को गली कूचों में बाट रहे हैं यू आर एपसिलूटली राइट दादा जी पर बेटी इतना तडपा क्यों रहा है और बता ना शितल की बारे में उसकी माँ है उसके दादा है चिनोंने पंडित से पूछ कर कल शाम चार बजे मंगनी का मोरत भी निकाल लिया है अड़े वाँ एकदम फोजी एक्षन हाँ दादा जी उसके दादा भी रेटाइट फोजी है विजे बेटा वो तुमारे घरवाले नहीं आये जी वास्ता करना साथ मैं हूँ विजय का पिता करना नाइस बीटिंग यू और यह मेरे धर्म पत्नी और मेरा विजय की माम नमस्ते यह शीतल मेरी पोची यह शीतल की माम नमस्ते दादा जी इनसे तो आप मिल लिए अब ब अदब बा मुलाइजा होशियार खबरदार आ रहे हैं विजय के दादा महाबली करनल महंदास रिटायर्ट करनल महंदास करनल महंदास ज्यादा खमोशी अच्छी नहीं होती कि अंचंद गुस्सा थूख दे और आख मेरे गले लग जा जगदार तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में कदम रखनी यह आप क्या कह रहे हैं यह मेरे दादा है दादा ग्रेट दादा दी ग्रेट नहीं दादा दी ग्रेटेस अरे यह तो जय चंद से भी बड़ा गदार है इसलिए भारत मां की कोक में छुड़ा हो पाई यह सब जूट है बकवास है शाट आप मोहंदास भूल गया सानिकत्तर की जंग का वो दिन जिस दिन हम दोनों फ्रेंट पर कठे थे करनल मोहंदास हमारी इंटेलीजेंस रिपोर्ट के मुतादिंग दुश्मन की फौज पहाड़ी के दाई तरफ से मूब कर रही है करनल ग्यांचन तुमने इंटेलीजेंस की रिपोर्ट को अच्छी तरह से वेरिफाई कर लिया है न हाँ वेरिफाई भी कर लिया है और कॉंटर प्लैन भी बना लिया है क्या है तुमारा काउंटर प्लैन जब दुश्मन की फौज दैनी तरफ से मूब करेंगी उस वक्त हमारे सिपाई दोनों तरफ से उनके उपर अटेक कर देंगे वेरी गुड प्लैन एक टुकड़ी की कमांड में खुछ संभाल लूँगा और दूसरी की मेजर धरमराज तुम यस सर क्यांचंद एक बात कहूं धरमराज तुम्हारा एक लौता बेटा है अभी अभी उसके हां लड़की बैदा हुई है उसकी जान क्यों जोख में डाल र सब्सकतर सब्सक्राइब हिंदुस्तानी फोजों को तुम्हारी प्लैन का पता चल चुका है अब दाई तरफ की बजाए पहाडी के दोनों तरफ से हिंदुस्तानी फोजों पर अटैक करना हाँ अब दाई थर्म भी तो ठीक तो है जड़ों पिटे हमारे साथ बहुत बड़ा धोका हुआ है हमारी कंपनी में को गद्दार है जो हमारे राज दुष्मन को बेच रहा है जय हिन जय हिन करनल अब तुम हमारे कैदी हो चलो करनल मोहंदास गिल लो अपने पैसे अलताफ मेरे पास वक्त बहुत कम है तुमने गिल लिए है ना मेरी सैटिसफेक्शन है ऐसी ख़वर देते रहो हिंदुस्तानी फोज के रास बताते रहो माला माल हो जाओगे मैं अपना काम करता रहूँगा तुम अपना काम करते रहो तुम अपना काम करते रहो कुछ याद आया महंदास कुछ याद आया कादार बोलता क्यों नहीं पिताजी कैजच है मैंने कहा ना बेटा कि ये सरासर जूट है मेरी काम्यावी से जलता है ये इस रिष्टे को तोड़ने की ये साज़िश है दादा जी जो कुछ पियो उसमें विज़े का क्या कुसूर है बेटी पिजे के दादा रगुकुल के दश्रत नहीं है इनके यहां राम जैसी संतान जनम लें ये तो बबूल का पेड़ है बबूल का पेड़ जहां सिरफ कांटे ही लग सकते हैं गुलाब के फूल नहीं रद्दारों के यहां रद्दार ही पैदा होते हैं माँ माँ आप दादाची को समझाओना प्लीज समझाओना चीतल बेटी तेरी माँ मुझे क्या समझाएगी जिसके हाथों की मेंदी अभी फीकी भी नहीं हुई ठीक है ये विद्वा हो गई और उसका जिम्मेदार ये विजे का दादा है विजे का दादा सुहाग का लाल जोड़ा उतरवाकर मुझे विद्वा के ये कपड़े पहनाने वाले ये ही है बेटी है अपनी मां की सुनी मांग देख रही होगा मेरी मांग का सिंदूर बिटाने वाले तेरी मां में सिंदूर भनने आया है ये कभी नहीं हो सकता कभी नहीं, यह हर्गिज नहीं हो सकता बिक्तार है, बिक्तार शीतल, तुम्हें विजय और दादा में से किसी एक को चुनना होगा दादाची शीतल, अगर दादा की लाश पर से गुज़र कर तुम्हें अपने प्यार तक पहुंचना है तो पैनाओ उंगुठी, तुम्हारी डोली बाद में उठेगी, मेरी अर्थी पहले शीतल, तुरे सुना नहीं, फेक दे यांगुठी, फेक दे विजय बेटे, विजय बेटे हम सब आपके लिए मर चुके हैं मेरी बाद तो सुनो बेटे, मैंने जो कुछ भी किया है, तुम लोगों के लिए किया है क्या किया है आपने हमारे लिए सब कुछ तुमारे लिए ही तो किया है, ताके तुम लोग दौलत मंद कहला सको बड़ी से बड़ी हस्तियों के साथ मुकाबना करो कीमती से कीमती कारों में घूमो आली शान से आली शान बंगलों में रहो आली शान बंगला? ये आली शान बंगला नहीं ये कबरिस्तान है कबरिस्तान जिसकी एक एक दिवार गद्दारी के रुप्यों से बनी हुई है इस आलिशान बंगले की बुनियात के नीचे अंगिनत फौजयों की लाशे हैं, फौजयों की लाशे यह पर्दे लाल नहीं आपके हाथों मरवाय गए फौजयों के खून से लत्पत बर दिया है पिजे, पिजे बेटे, तेरे जारी में अंदर से दर्वासा बंद कर लिया है, खोल ली रहे है करण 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 पिजे, तुम तालाप का ठैरा हुआ पानी नहीं, पहता हुआ दर्या हो, आगे बढ़ो और अपने खांदान पर लगे हुए घद्दारी के कलंग को मिठा दू आशा है इस अभागे बाप की अंतिमिच्छा जरूर पूरी करूगे हाँ पिता जी, आपकी अंतिमिच्छा मैं पूरी करूगा, मैं और बस गुल्रोश, उसके बाद मैंने घर छोड़ दिया और फौज में भरती हो गया ओ मेरे मौला, विजे तुमने अपनी जिन्दगी के किताब के जितने पन्ने सुनाएं उनमें किसी में मिलन की बहार, किसी में जुदाय की परच्छाई कुछ पन्ने आसों से गिले, कुछ पे खून की छीटे लेकिन माय उसमत हो, तुमारी जिन्दगी किताब के बहुत से पन्ने अभी भी कोरे है उन खोरे पन्नों का क्या होगा गुल्रोश भाई? उपर वाले पे भरोसा रखो, वो बेनियाज है तुमारी जिन्दगी के बाकी पन्नों पर मुझो कुछ भी लिखेगा, अच्छा लिखेगा क्योंकि अभी तुम्हारे फसाने को दास्ता बनना है दास्तान? हाँ, सुवे होने को है, थोड़ा आराम कर लो, फिर मेरे साथ स्रीनगर चलो मैं स्रीनगर चा के क्या करूंगा ये माय उसी छोड़ो विजे, दो दिन में तरो ताजा हो जाओगे और जरायसा भी तु सोचो, कि जिसकी याद तुम्हारी नस नस में रची हुई है उसने भी तुम्हारी तस्वीर देल से लगा रखी होगी मेरी तस्वीर जिस कैंप में चाचा रोशनलाल रहते हैं मैं उस कैंप में वही काम किया जो एक हिंदुस्तानी को करना चाहिए बहुत अच्छा किया बेटे, माते रिस्सत के लेकिन भाईजान, अगर विजे भया ने अलिशा को पकड़ ही लिया था तो उसे जान से क्यों नहीं मारा इंसानियत का तकाजा है भेन भटके हुए को मारने से पहले एक बार सुदरने का मौका देना चाहिए भाई हो तो ऐसा अब मैं कल स्कूल जाकर अपने सारे बच्चों को यही सबक दोगी क्यों अबू? स्कूल? हाँ बेटा स्री नगर में तो आए दिन कर्फ्यू हरताल रहती है तो स्कूल बंद रहते हैं इसलिए महले के बच्चों को नूर बेटी रोज सुबह पढ़ाती है अरे वाह बहन हो तो ऐसी और भाई हो तो विजय भाया जैसा है बेहन को अगर भाई पर भरोसा नहीं होगा तो फिर किस पर होगा? और वो भी फौजी भाई पर जानते हैं विजय भाया क्या? राखी वाले दिन सारे फौजी भाई मुझसे राखी बंदवाने आते हैं जैसे जैसे सारे हिंदुस्ताने पोज की एकलौती बेहन है नूर वा, बेहन हो तो ऐसी अब बेहन बहुत हो गया अब क्या इस बेहन के लिए कुछ भाभी का भी इंतिजाम किया है भाभी? बात बात में दभूली गया मुझे कहीं जाना है यह मैं तुम्हारे लिए खास मुंबई से लाया हूँ यह कमाल की जूड़ी बिल्कुल हमारी तरह हमारी तरह यह शादी के बाद प्यारे प्यारे बच्चे है तुम लेट क्यूं आए अरे कहाना किसी से मिलना था दर्जी के बाद जाना था और फिर तुम्हारे ले कुछ खरीदना भी तुथा मैं तुमसे नाराज हूँ अरे यह देखोगी तो नाराज़गी खुद बखुद दूर हो जाएगी देखो यह यह मच्छरदानी मच्छरदानी अरे नाइटी को मच्छरदानी कहती हूँ तुम नाइटी शादी के बाद रात को कुछ पहनोगी के नहीं भाड में जाए तुम्हारी नाइटी मेरा क्या कुछ भी मत पहनो ठाका कितने बेशरम हो गयो तुम मैं तु चली बबा गुल्नार सबर कर गुल्खान सबर कर बली शक कैसे मेरे दोस्त मेरे साथी गुल्रोश तेरा दुश्मन क्यूंके वो तेरी गुल्नार को तुछ से चीन रहा है और वो फौजी विजये मेरा दुश्मन क्यूंके मेरी जिंदकी की मुंबती रोशनी उस पर अपना दिल लुटा चुकी है हमें कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा वली शाथ करेंगे गुल्खान करेंगे विजये और कुल्रोश की आपस में फूट फूट हम वो कैसे यह मत पूच गुल्खान वली शाथ दिमाख यह दिमाख में शत्रंच खेलता रहता है संदिते हुल्खождения मैं महाँद फूच की वर्ति पहन कर कारनामा किया हुए यानि हिंदोस्तानी फौच को बदनाम किया हुए एक और सा खुजर गया अलीव से अलीव से अलीव से अलीव से खमश अलीव से पुल्भश अलीव से अल्म चॉव ममश अलीव से अल्लाह भी होता है तो मुसल्मान अल्लाह अल्लाह से बास नहीं आएगा मेरे फौजी भाई जिसकी रगों में कुरान पाक की आयते बसी हुई हो वो मुसल्मान मुसल्मान ही रहता है तो सुन्लो ए मुसल्मानों आज के बाद चम्मू और कश्मीर में कोई मुसल्मान नहीं रहेगा पोजी भाई अब ये कैसी बाते कर रहे हैं मैं किसी का भाई नाई सात्यों देखते क्या हो बून जालो इन सब को मैं ठीक कह रहा हूँ गुल्रोश हिंदुस्तानी फोजों ने तुमारी भैन को गेर रखा है जूट है ये सथ है ये अगर यकिन नहीं तुम मेरे सथ चलो चलो अल्ला बहुत अल्ला करती है हम तुझे गोली से नहीं नोखीले भाले से मारेंगे इस नोखीले भाले से ये पाजी मुझे चलो बुरा है देखो वो भाग रहे है रुख जा हिंदुस्तानी फोजो रुख जाओ मैं कहता हूँ रुख जाओ नूर क्या लड़ा मैंने कहा ना ये हिंदुस्तानी फोजी उने किया है देखो ये पाज़ने समूत है इस बात का ऐसा नहीं हो सकता ऐसा हुआ है नूर ये क्या हुआ हाँ भाया वो इंदुस्तानी फोजी कह रहा था जम्मू कश्मीर में कोई मुसल्मान नहीं बच्ची गा वो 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 होसला गुलोश इसमें जरूर किसी कोई साधिश है कोई साधिश वादिश नहीं ये अकिकत है इसमें मेरे काला गुझ भी कोई काला जिए आखिए नग्मूान किसे सुधाति ये उप्रज करने औरुब 30 सारी हिंदुस्तानी फौज की मैं एकलोती भेंड हूगा और आज आज उसी फौज ने अपनी एकलोती भेंड को मार ढाला खुलोज बोल अरे बोल फौजी बोल तू क्या बोलेगा बोलने का और करने का वक्त अब मेरा है मेरी बहन की मौत के साथ-साथ इन बेगुनाब बच्चों की मौत का बदला मैं लूगा मैं अलिशआ यह वह दो हिंदुस्तानी फौजी यह है कहता है यह कातिर क्या कहता आपन वीजे साहब ने करनल साथ के हुक्म के मुताबिक हम फौजियों को बहुत सारा रूपया दिया और कहा कि गुल्रोश के बहन नूर के साथ साथ स्कूल के मासूम बच्चों को भी खतम कर दिया जाए और हमारे फौजी साथियों ने सब को मार डाला सुन लिया गुल्रोश सुन लिया सुन लिया सुन लिया और समझ भी लिया मैंने क्या ये हाथ जो दुआ कले उड़ते थे अब इंतकाम लेंगे शाबाश कुल रोश शाबाश इंतकाम लेंगे इंतकाम लेंगे ट्रेडिंग के बाद का पहला काम विजय की मात उस कर्णल को अमारे कद्मों मिलाके डालना ये कर्णल अमारी कायद में होगा तब ही अमारा बाई अली शाओ आजाद हो सकेगा इंशाल्ला आजाद हो तेरा मेरा संग हो अप्यास की खतर हो कहानी आजाद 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 आज आओ नहीं नहीं हमारा मिलन नहीं हो सकता शीतल अरे मैडम आप सब यहाँ यहाँ से लेकर श्री नगर के आसपास बहुत बार आई हुई है हम डॉक्टरों की टीम लेकर आये हैं ताकि बार से पिडित लोगों की मदद कर सके और कोई बिमारी न फैले अच्छा मैडम लेकिन आप लोग थेरे का हैं यह हमारे टेंट्स में शीतल मैं फिर कहती हूँ वापस जाने का फैसला बदल दो मुझे जाने दीजी मैडम जाओगी तिल यहाँ छोड़कर अपने हटियों के धाची को लेकर कहा जाओगी आप तो मेरी मजबूरिया जानती हैं मजबूरियों से भागना मजबूरियों का हल तो नहीं है समझ मैंने याता मैं क्या करो जीओ तो कैसे जीओ, मरो तो कैसे मरो पगली, अरे पगली वो बड़े किसमत वाले होते हैं जिनने जिन्दगी में सच्चा प्यार मिले और तुझे जो प्यार करता है वो वहाँ है क्यों शितल देख लिया न विजय को खामोश अकेला बिल्कुल तनहा शितल जब कोई नहीं होता तो तनहाईयां होती है जब कोई नहीं बोलता तो तनहाईयां बोलती है और जब तनहाईयां बोलती है तब परचाईयां भी कहां कहां बुटती है अगर तुम्हें मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो अपने दिल से पूछो अपनी आत्मा से पुछु शितने? पिजे! आज की रात, आज की रात, आज की रात, आज की रात बाहों में सो जाईये, सो जाईये क्या पता, ये मिलन कल दोबारा न हो, अर दोबारा भी हो तो भरोसा नहीं, मन हमारा भी हो, मन तुम्हारा भी हो मन हमारा भी हो, मन तुम्हारा भी हो आज की रात, आज की रात, आज की रात, आज की रात बाहों में सो जाईये, सो जाईये क्या पता, ये मिलन कल दोबारा न हो, और दोबारा भी हो, तो भरोसा नहीं मन हमारा भी हो, मन तुम्हारा भी हो आज की रात, आज की रात आज की रात, आज की रात आज की रात, आज की रात देल से दूर से आई है, आई है अज की रात, आज की रात, आज की रात उस पढ़्ने से सारा बदन गिला हो गया ऐसा लगता है, जैसे बर्खा बर्शी हो बरखा बरसी नहीं तन्य गिला हुआ कैसे महनी बिना हाथ पीला हुआ कैसे महनी बिना हाथ पीला हुआ यू तो चाने को चाई है ठाले गटा पर गगन किस तरह इतना नीला हुआ पर गगन किस तरह इतना नीला हुआ आज की रात, आज की रात आज की रात मुझे में समो जाईए क्या पता कल न दी हो किनारा न हो और किनारा भी हो तो भरोसा नहीं मन हमारा भी हो आज की रात, आज की रात, आज की रात जाँ पर गई रातों के बार ज्राकरी है कई रातों के बार जिर से जूर से आई है गुल्रोश मियां इदर के खुश्बू से पता चल चुका था कि तुम यहां हो अरे आज पहली बार तुमारे हाथों में बंदूग देख रहा हूं ये किसलिए कहां जा रही है मैडम शीतल सारा श्रीनगर बार के पानी से घीरा हुआ है हम लोग वह हेलिकॉप्टर लेके जा रहे हैं बजल्दी तैयार हो के आती हूं नहीं नहीं तुम नहीं मैं तुम्हारे लिए यहां काम छोड़े जा रही हूं आसपास के गाओं के अलावा किसी और को भी तुम्हारी जरूरत है अब मैं चलूँ खुट लाग सेम टु यू पाई कमान सिस्ट्रस मैडम का भी जवाब नहीं जी तो अब अब क्या ठोकरे खाकर मुस्कुराना आ गया आ गया मेरा जमाना आ गया ऐ जमी पाउं के तले से निकल आसमा सर पे उठाना आ गया अलो ओ नो मैं अभी आया क्या हुआ करनल साब को आतंगवादी ले गए तुम टेंट में जाओ मैं चला बाबू राश्नी में जल्दी में हूँ वलीशा के आदमी करनल साब पोठा के ले गया है यह तो मैं जानता हूँ तुम्हे किसने बताया उनका एक आदमी आता नशे में धंकी देने और आज उगल कर चला गया करनल साब इस वक कहा है वलीशा का वो ठिकाना मैं जानती हूँ तो चलो उस तरफ अरे धर हमको एक मच्चर मारने को नहीं मिल रहा है उधर नीचे वलीशा करनल का ख़ाल खींच रहा है हाँ सुनो प्रोश्णी तुम मिलिटरी हैटकोर्ट जाके सबको ख़वर कर दो तब तक मैं देखता हूँ मैं जीप में गई और आई जैहिन जैहिन बता कहा है मेरा बाई बता वो वही है जहां उसे होना चाहिए जैहिन, जैहिन जैहिन, जैहिन ओई बशीरा बोल वलीशा जरा ऐसे विजली का करण तो लगाना जैहिन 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 अपने आदमियों से कहो के अपने हत्यार फेंगने ठैक तो बंदू के हत्यार हत्यार तो तुम फैकोगे फौजी आहाहा शाबाज गुल्रोश फौजी तुम वो सापो जिसने भाई बनकर एक बेहन को डस लिया ये जूट है तुमने मेरी बेहन का गतल किया है वे जै कुल्रोश मुझे तुमारी दोस्ती का नाम अपनीजर पर विजह है बुगत करी दोस्ती का दस्तूच यही है कि कुछ दोपय देकर मेरी बहlardan तुम आप मिरी दूस्वनी का दस्तूच आ कि कि जो तोमद तुमने मुझे लगाई ये वो जूटी है सच तो ये है के करनल साथ को तुम उठा के लाए हो जिसकी सजा अब तुमें मैं दूगा रुक जाओए इन दोलों के बीच कोई नहीं आएगा पोलीश का बार इंदुस्तानी पहुचा आप पहुची है बागो यासे बागो साथ पीचे के लास्के से बागो जल्दी होए वेल डन माई हीरो वेल डन थैंक्यू सर् बाबू बाबू क्या हुआ बाबू को रोश्नी घबराने की जरूरत रहें सब ठीक हो जाएगा चलती चलो कुछ समझ में नहीं आता करे तो क्या करे तुफान की वज़े से हेलिकॉप्टर उदंपूर से आ नहीं सकता और हम लोग मिल्ट्री हॉस्पिटल जा नहीं सकते रास्ते में लैंड स्लाइड है पूरे रास्ते बंद है और इधर वेजे के जिस्म से खून बेता हचा बह रहा है और पल्स रेट भी कम होता जा रहा है करे तो क्या करे आप चिंता मत कीजी मतलब आपरेशन करके गोली मैं निकालूंगी करे बहा है करें पैसे आप चोकुछ फिर वा उसके लिए माफी मांगती है अरे मैडम माफी भी कोई मांगने की चीज है मांग नहीं है तो कुछ अपनी इस मांग के लिए मांगे अगर सिंदूर नहीं तो ये विजे इसे अपने खून से भर देगा सिस्टर टॉच चलाओ ये रोष्णी काफी नहीं है रोष्णी मैं करूंगी चल्दी रोष्णी काम हो दी मैं अभी करती हूँ रोष्णी जल्दी करो प्लीज आप चिंता मत किजिए रोष्णी रोष्णी बाबू ठीक है हाँ रोष्णी गोली निकल गई है अब खत्रे की कोई बात नहीं है शुकर है भगवान का रोष्णी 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 अगर बाबु मुझे आतंकवाद्य से नहीं बचा दिना तो वह आतंकवादी मुझे इस देश से दूसरे देश ले जाते है बाबु ने तुम्हें बचाया और तुमने बाबु की जान बचाई ये तुम्हारा है सान है मुझ पर जी एक डॉक्टर पर आप बहुत अच्छी है डॉक्टर जी लेकिन तुमसे अच्छी नहीं बाबु की जान बचाने में तुम मुझसे बड़ी डॉक्टर हो रोशनी में किन किन चीजों के लिए तुझे इनाम दूँ इनाम में क्या दोगे जान भी मांगेगी तो दे दूँगा हरी ओम हरी ओम बाबु में जान तो नहीं मांगूँगी मगर कुछ मांगूँगी जरूर तोगे जरूर तो दोवचन दिया वचन कसम से कसम से बोल सिया पति राम चंडर की जै अरे वाँ आज तो मुपे काफी रौनक है उनके आने से जो आ जाती है मुपे रौनक वो समझते हैं बिमार का हाल अच्छा है चनाप असलियत ये है कि आज आज आप बिलकुल ठीक हैं तो ये लीजिए आपका इनाम ये क्या है ये है मोबाइल फोन यहां पर हम 24 गंटे तो एक साथ रह नहीं सकते हैं मगर जब मन करें फोन पर दो बात कर सकते हैं गुड आडिया थैंक यू डॉक्तर साइबा थैंक यू बोलने का मौका हमें में दीजे वो कैसे अंग अंग में उमंग हो तेरा मेरा संग हो तो प्यास की खतम हो कहानी ओ मिस्टर सिंद्या मैं सच कह रही हूँ करनल साब ने मुझे बताया कि विजय ने फोज में वो काम किये हैं कि खांदान पर लगे हुए गदारी के सारे दाख धुल गये हैं अरे आफ्टर आल विजय इस माई स्टूडेंट सिंद्या जी अब देखना शीतल के दादा शीतल की शादी कितनी शान से विजय के साथ करते हैं अरे विजय और शीतल की शादी दादा क्या दादा का दादा भी करेगा हलो हलो पता है कल बसंद पंछमी है रोष्णी ने मुझे कमाल के कपड़े दीये हैं Very good पेरी गुट क्या मुझे इन कपड़ों में देखोगे तो छुटी हो जाएगी तुम्हारी लेकिन मैंने तो तुम्हें कभी कपड़ों में देखा ही नहीं क्या मेरा मतलब है कि मैं तो हमेशा ही तुम्हारी आखों में डूबा रहता हूँ तो कल आँखों से बाहा निकलकर मुझे इन कपड़ों में देखना तो फिर जल्दी से आजाओ, सवरा पुछ-पुछ हो जाए तो पुछ-पुछ के अलावा कुछ सूचता भी है मालो में मेरी सारे लिप्स्टी की खत्म हो गई है अरे लिप्स ते के खत्म होई है ना, लिप्स तो है निशान तो छुपाने पड़ते हैं अच्छा छोड़ो, नए कपड़े पहन कर आओ, तुद देखूंगा मैं नए कपड़े पहन कर रोश्णी के साथ कल सुपर मन देज जाओंगी जै श्री राम यह लो दीदी यह क्या है? सिंदूर सिंदूर? कल मांग बरवानी है ना मैं तो भूली गई थी बाबू, सिंदूर कहां से लाएंगे? इसलिए कनया, कल हम बाबू और पापा दोनों को प्राइज देंगे प्राइज नहीं, सर्प्राइज हाँ, हाँ, सर्प्राइज बेठे, सर्प्राइज, सर्प्राइज क्या बाते हो रही है? पापा, कल बसंद बंचमी है ना हम दोनों सोच रहे थे कैसे मनाए हाँ, हे प्रभू बसंद को नजर मत लगाना पापा, आप यूही चंता करते हो कल देखना धर्ती और आकाश मेरी ताल से ताल मिलाएंगे मैं क्या हूँ मैं खामखा तू क्या है तू खामखा मैं क्या हूँ मैं खामखा तू क्या है तू खामखा इश्क बरे है खामखा इस्क बड़े है काम का, बाकी सब कुछ काम भखा मैं क्या हूं मैं। तू क्या है तू मैं क्या हो मैं खाम खा, तू क्या है तू खाम खा, इश्क बड़े है खाम का, इश्क बड़े है खाम का, बाकी सब कुछ खाम का, इश्क बड़े है खाम का, बाकी सब कुछ खाम का, इश्क बड़े है खाम का, तू क्या है तू खाम का, इश्क बड़े है खाम का, बाकी सब हुआ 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 है कोई इश्क तो दिल से करता है पर दुनिया से वो डरता है कोई इश्क में मर कर जीता है कोई जीते जी यूही मरता है इश्क में जो मर न सके उसका जीना हामखा इश्क बड़े है खामखा इश्क बड़े है खामखा इश्क बड़े है खामखा मैं क्या हूँ मैं तू क्या है तो मैं क्या हूँ मैं खामखा तू क्या है तो खामखा इश्क बड़े है खामखा बाखी सब कुछ खामखा मित किसी को बनाओ यारो कीत मिलन के गाओ यारो मित किसी को बनाओ यारो गीत मिलन के गाओ यारो जब तक सांस आए जाए प्रेम की भून बचाओ यारो इस भून को जो गाना सके उसका गाना हाम खा इश्क बड़े हैं काम का बाकी सब कुछ खाम खा इश्क बड़े हैं काम का मैं क्या हूँ मैं तू क्या है तू करदल साथ रोशन नहीं जानती बीजे और शीतल पुराने प्रेमी है रोश्टू करो के प्लीज ऐसी रिष्टों का ये खेल है सारा गैर है कोई तो कोई हमारा कोई है पिपत, कोई है बाती भूंदे कोई जीवन साती हाँ रिष्टों का ये खेल है सारा गैर है कोई तो कोई हमारा कोई अपनों में, कोई सपनों में कोई तुमन में, कोई दर्बन में कोई तो रखे सचा रिष्टा कोई रखे मतलक से रिष्टा रिष्टों का ये खेल है सारा मतलब से जो रखे रिष्टा उसका रिष्टा खाम खाम इश्क बड़े है काम का बाकी सब कुछ मैं क्या हूँ मैं तू क्या है तू मैं क्या हूँ मैं खाम खाम तू क्या है तू खाम का इश्क बड़े है काम का इश्क बड़े है काम का इश्क बड़े है काम खाम रोशनी यह खून कैसा बस यो ही हाथ में सिंदूर की डिबिया थी चुप गई खून निकल आया सिंदूर की डिबिया देखो बाबू मेरे खून में सिंदूर गंदा नहीं किया लेकिन पगली यह सिंदूर है किसलिए जानते हो सिंदूर मांग में भरने के लिए होता है तो लो भर्दो मांग क्या मतलब सोचके रहे हो बाबू भर्दो न रोशनी देखो बाबू तुमने कसम खाकर वचन दिया था जब जब जो भी मांगूंगी दोगे अब वक्त आ गया है बादा निभाने का लो चुटकी भर सिंदूर और भर्दो मांग प्रॉशनी पस बाबू दिदी देखो तो बाबू कैसे खामोश खड़े है प्रॉशनी तुम्ही मानुँ है तुम क्या कहा रही हूं हाँ मैं जानती हूँ मैं क्या कह रही हूं मैं? मैं यही कह रही हूं किलो चुटकी बर संदूर और और भर्दुशी तलीदी की मांग। अरे वा रोष्णी, शाबाश बीटी, शाबाश, जीती रहो। जिस रोष्णी ने किसी के जिन्दगे में अंधेरा नहीं किया, वो इनके जिन्दगे में अंधेरा कैसे करेगी बाबा। वा प्रभू, वा पल ही पल में तुने मेरी रोष्णी को इतना स्याना बना दिया। जीती रो भीटी, जीती रो। बस बाबू, अब इस स्यानी की बात मानो और भर दो शीतलीदी की मांग। लेकिन रोष्णी तुम... बाबू, तुम्हें मेरी ना सही, शीतल लिवी की कसम अच्छा बाबा, तुम जीती और हम हारे और हारे भी तो ऐसे हारे के हार के भी जीत गए रुख जाओ शीतल, मांग में सिंदूर भरने के साथ अगनी के फेरे भी लेने पड़ते हैं दादाजी हाँ, हवन कुन तो मैं बन नहीं सकता लेकिन यहां कोई न कोई मेरी लाश को आग के हवाले कर देगा रप्ते उठेंगी, फिर विजे के साथ मेरी चिता के फेरे ले लेना दादाजी तुम्हारा डादा विजे से तुम्हारा रिष्टा तोड़ चुका है मकर दादा ची, हालाद बदल गए हैं हाँ, हालाद बदल गए हैं और बदले भी तो ऐसे बदले के आज तुम्हारी मा हस्पताल में आखरी साथtsåले रही है क्या हुआ माको किस औरत के सुहाथ को भरी जवानी में ही धोके से मार दिया गया हो अगर वो बिमार ना भी हो फिर भी वो बिमार होती है बहुत बिमार होती है दाताशी प्लीज बता ये नुमा को क्या हुआ किस जबान से अपनी मा का नाम ले रही हो उस जबान से जिस जबान से तुमने मां को ये बचन दिया था कि विजे के साथ अब तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं है आज तुनू तुमने मेरे विश्वास को धोका दिया है मेरे विश्वास को मुझे जाना होगा शीतल दीदी चेहरे पर सिंदूर कितना अच्छा लग रहा है अगर यही सिंदूर मांग में होता तो क्या बात थी तुम्हें नहीं वालूम रोश्णी कि मेरी मच्पूरियों के पाताल के कोई सीमा नहीं और उस पाताल में तुम बाबू को डुबो देना चाहती हो मैं हार गई रोश्णी मेरी हिम्मत हार गई मेरी मुहबत हार गई मैं जह रही हो जाना चाहती हो तो बाबू से पूछो पिछे तुम्हारी मा बिमार है और जाना तुम्हारा फर्स है नेकि तुम क्या करोगे मैं मैं भर सकता हूँ तेरी याद में हस्रत भरी आहें मगर आहों की गर्मी से क्या पत्थर पिगलते हैं मैंने रोता हो दिल साक्षी है विजे मैं पत्थर नहीं पत्थर नहीं पत्थरों के शेहर के मालिक तुम्हारे पत्थर दिल दादा है वो पत्थर जोक कभी नहीं पिगलते तुम्हें जाना है तुम्हें जाना है जाओ शीटल रुक जाओ ये जम्मू एयरपोर्ट का रास्ता नहीं है तुम तो हमें सिरीनगर के तरफ ले जा रहे हो तुम लोग बचोगे नहीं यह जान लो कि मैं मिनिस्टर संचनलाल का पेटा हूँ इसी लिए तुम्हें कैदी बनाया जा रहा है गाड़ी रोगो हे बुट्थे दादाजी चिलाओ मत बनने सब मने जाओगे तुम आतंक वादिस के लावा कर भी क्या सकते हो हमें जो करना है हम जानते हैं समझें खुशामदीद खुशामदीद वा गुल्रोश वा तुने तो कमाल कर दिया बाया अब जाके उकूमत का गरतन अमरा पाउं के नीचे आया है हाँ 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 अब मिनिस्टर का बेटा हमारा कहिद से तब ही चूटेगा जब अमारा बाय हुकूमत का कहिद से आजाद हुए हाँ हजे भाय जलता हूँ हो का हुए वली शार अज मेंदी की रिसम है और कल मेरी शादी है मालूम है मालूम है बाया मुबारक बहुत बहुत मुबारक जा खुदा अधिस अल्ला हाफिस खुल खान सबसे पहले तो इन पैदियों को बारा मुला के अट्डे पर पहुचा दो क्योंकि इस सड्डे से गुल्रोश वाकिफ है लेकिन बारा मुला के अट्डे से नहीं भली शार ये क्या ये साला गुल्रोश मेरी मेरी गुलनार से शादी करेगा और मैं मैं सिरु उसका मुझ देख तेरे जावाँ नहीं रे हमने साब बंदुबस्त कर दिया सबार गुलनार गुल्रोश के लिए नहीं तेरे लिए गुलंबदी बैटी है बेटी गुलनार ये देख तेरा गरी मामा तेरे लिए क्याना है इस दिन के लिए तेरे मामा ने बहुत मनतमागी दी क्या बात है मामा जी मैंठी, तेरे घरी मामा की ये सस्ती से चांदी की चूड़िया, तेरे हीरे मोती सस्ची पहों में धाक्सी लगेंगी नहीं मामा जी, इन हीरे मोतियों में अपा की धौलत है और इन में संसकारों की गंगा गंगा? ये क्या मामा जी? कुछ नहीं बेटी, कुछ नहीं गंगा का नाम सुना तो ऐसे लगा सारे दुख दूर हो गए अरे मैं तो बूली गया, अरे वो तेरे घुल्रोश के हां भी तो जाके उस रामरम कहा हूँ अच्छा बेटी, मैं चलता हूँ अरे ओ दीदी, अब रोना दोना छोड़ो ना अच्छा चल, आज रक्षा बंधन का दिन है न, आ मैं तुझे राखी बांदो मैं जानता था दीदी, तुम राखी का तेवार कभी नहीं भूल सकती मैं कैसे भूल सकती हूँ गुलनार दीदी, रोश्णी दीदी ने राखी में जिये कह रही थी के गुलनार दीदी से बंधवा लेना ला, पहले रोश्णी की राखी बांद देती हूँ नहीं दीदी, तुम बड़ी हो, पहले तुम अपनी राखी बांद हो अच्छा, चल तुझे बांदेती हूँ अल्ला मेरे कनहियां को बहुत लंबी उमर दे जुग जुग जीयो इस राखी की सोगन मैं तुम्हारी पल-पल रक्षा करूँगा खट, छोड बड़ी-बड़ी बाते चल, लड़ू खा ले ऱ़ дорогfire युझे हूए अ बुझे है, ने! चल्दवो जी, अचा, बिकeldग पली की! अचा हाँ, बभी! अबभी, अचाहाँ! अचाल मेँ पल्दवो जी, हाँ, अचा हाँ, यचा, जै। बिकआए बड़ी,ция भाइब। पाईजान, दीदी कद आया दीदी पाईजान तुम्हारी नत्की उत्राई यहीं होगी भाईजान आप जानते हैं मेरे आप से क्या रिष्टा है मेरे अप आप के क्या लगते हैं गुल्खान तूर के रिष्टो को नहीं दिल के रिष्टो को मानता है खुदा से डर गुल्खान गुल्खान किसी से नहीं डरता हुआ! भाट दarat सूदार धूछ ंग ख मेंडनने में दोबomorphा your days झाल औुख शर थीँए! झाल! कुलार, अब मेरे होट होंगे और तेरे रुकसार कले में लॉकेट अल्ला का, काम शैतान का अल्ला का लॉकेट उतार लिया, तो कौन सी आफ़त आजाएगी? हर-हर महादेव, बीबी, कल रिया, कल रिया, क्यों, मर गई ना मैया, ओए, एक पसली के ढाचे, हर-हर महादेव, तेरी आन पे बनी हो, चाहे जान पे बनी हो, इता बर हो, चाहे संकत के घर हो, बोले नांसे तेरी नाजी राचे रखेंगे, बोले नांसे तेरा पाची करेंगे जाहीं ! करेया ! कुलाथ ! करेया , करेया, दीदी , मैं ठीकु दीदी मैं ठीकु दिदी, आज रक्षा बंदन है न? इस दिन भाई बेन की रक्षा करता है करेया दिदी, रक्षा बंदन का तेवार जिंदाबाद करेया हर अर्मादेव हर अर्मादेव नहीं करेया हर अर्मादेव करेया करेंगे हैं, हुवासadora... करेंदे त contributing... जित हैं, तुमर amा! क्रेंदे! दजित हैं... क्रेश, क्लेध? वुवझा сейчас... क्लेध, nestуск'. गुल्नार गुल्नार देखो की नहीं हो जो अपनी बहन की इज़त बचाते बचाते शहीद हो गया गुल्रोष अगर तुमने अपनी बहन के मौद के बदले के लिए बदू उठाई है तो मैं भी खसम खाती हूँ कि मैं अपनी भाई के कातल को दम तोड़ता हुआ ने देख लू तो कहे देना गुल्णार लानत है तुम पे कहे देना गुल्णार तुम्हारी रगों में मुसल्मान माबाब का खुन नहीं दाड रहा गुल्रोश अगर तुमारिया गुल्रोश अगर तुम्हारी ऑपने आपको काबू में रख भी ले जरा एक इंसान के नाते सोचो एक सच्चे मुसलमान के नाते सोचो कि अगर इसकी मुँ बोली बेहन गुलनार के उपर ये बीत रही है तो इसकी मा जाए इसकी सगी बेहन रोश्टी के उपर क्या बीतेगी जरा सोचो गुलरोश मॉमा रोशनलाल के उपर क्या भीतेगी अरे, भाई रोशनलाल पे क्या भीतेगी मॉमद अली, जिसका भीटा दुला बना हो उसका बाप तो पागर हो जाता है देख बीटी, देख तुरा भाई कैसा लग रहा है जलनी से इसके मूँ पर काजर की ठीका लगा दे, कहीं इसे नज़र न लग जाए पापा महामबर्दली, महामबर्दली, याद है हम दोनों ने कसुखाई थी कि जब तक जब रूर कश्वीर की खुशिया वापस नहीं लौरा थी हम कुभी शेहनाई नहीं बजाएंगे, देख, देख मेरा बेटा, खोड़े पर सवार होकर तुना बनकर तबाब खुशिया वापस नहीं आया चल, चल महामबर्दली, आज हम, आज हम, आज हम दुनों मिलकर, शेहनाई बजाएंगे, ऐसे बजाएंगे कि जमीन तो जमीन, आस्मान भी पागल हो जाएं, बजा शेहनाई, पंदित, पंदित करदी ना, अपने यार सकता नहीं, यहीं बजाएंगे, कोई बात नहीं, महमद अली, कोई बात नहीं, आज ये पंदित अगेला शेहनाई बजाएगा, ऐसी शेहनाई बजाएगा, कि सबको पागल करतेगा, वो, सबको पागल करतेगा झाल झाल पाल झाल पाल झाल बाबा रोशनल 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 पापा मेरे भाई की शादी है बारत में मुझे छोड़ कर अकेले बाराती बन गय हाँ रोशनी पाबू पापा को समझाओ ना की रोशनी को भी बाराती बना ले में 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 खुब गाऊंगी खुब नाचंगी खुब रोशनल पापा मुझे भी मुझे भी बाराती बना लो पापा पापा जिन हिर्दicated जारान पापा पापा पाप हाप प्र दिंख व Industry व्र काम वर गए सब के सब भून डार साथ को तुम यहां हां मैं मुझसे सच सुनना है तो सुन कैसा सच तुमारी बहन को किसी और ने नहीं वली शा ने मारा है क्या बखवास कर रहे हैं तुम हां यह गुल खान और वलीशा की साजिस्ती कि अपने हिंदुस्तानी फौज की वर्दी पैन कर तुमारी भेंग को मारा जाए तक तुम बागी होकर विजय को मारो यह जूट है जूट बोल रहे हैं तुम सच है सच है मेरे अल्ला कई मेरे हाथों से गोली चल गई होती तो विजय का क्या होता सर मेरा जो होना वो होकर रहेगा जिस दिन घर छोड़के फौज से नाता जोड़ा था मौत को तभी अपना साथी बना लिया था तुम समझते क्यों नहीं विजये वलिशा मंतरी साब को धंकी दे चुका है पांच-पांच जिंदगियों का सवाल है करनल सवाल पांच जिंदगियों का नहीं सवाल मेरे बेटी की जिंदगी का है अलिश्या को उसके भाई वलिश्या के हवाले कर दो ताकि मेरा बेटा विक्की मुझे वापिस मिल जाए वा, फौज की आन चली जाए, मगर मंत्री की बेटे की जान न जाए विजदे सर, हम फौजी अपनी जान पर खेल कर देश के दुश्मनों को पकड़ते ही ताकि उन्हें सदा मिल सके सर, वो भी जो किसी का बेटा होता है जो आथंक वादियों के गोलियों के निशाना बनता है जो फौजी इस रहा पर शहीद होता है वो भी जो किसी का बेटा होता है, सर आप इस सौधेवाजी को रोकिए मैं सब को बजा कर लाँगा वरिशा मैं मंत्री सज्जनलाल बोल रहा हूं तुम मेरे बेटे विक्रम को छोड़ दो मनिस्तर सज्जनलाल छोड़ दूंगा लेकन पहले मुझे मेरा बाई वापस चाहिए मेरा बाई तुम्हेरा भई मिल जायेगा मेरा ठीक तो हैhrlich आड है क्या मेरा उससे बात कर सकता हूँ ले बात कर बात कर लीब हलो पापा बिठ लू ठास बच्त लीजी बातइन सबगों आड है मोचली जली प्लीज बचा लिजी जलीज दास कर्म की ने बचाहिए मुझे मेरा बाई कल शाम सुरज डूबने से पहले तक पापस चाहिए मनस्टार और हाँ मुझे मेरी मुंबत्ती मेरी रोशनी भी चाहिए रोशनी? ये रोशनी कोई है? ये गानाथ लड़की आनाथ है न? अहाँ, तुम्हे रोशनी भी मिल जाएगी और तुम्हेरा भाई भी मिल जाएगा कल, शाम, सुरज टूबने से पहले तक समझा, और न सलाम अलेकुम सलाम अलेकुम, मेरा मतलब है नमस्ते सौधा होगया देश बढ़ गया अगर कानून में ये लिखा होता कि हर हिंदुस्तानी जेहन बोलेगा तो इनोबद ही ना आती और मंत्री तू सौधा अगर ही नहीं तू तो दलाल भी है एक हाथ से देश का सौधा किया और दूसरे हाथ से अनात रोश्णी की दलाले की तू दलाल है दलाल दलाला के लीए करुने और दलालसमे दलालत के गभारत के लिए और खेल जिम्हा करें करें हेश कर्णल का स्राइども है जो भी भारत मां को गाली देगा मैं उसकी जान ले लूगा चाहे वो ये मंत्री हो या कोई और हो अरे श्रेम बंद कर दो इस एक्वाटर कार्ड में इसका कोड मार्शल होगा पताजी अब क्या होगा बहू अब करनल महंदास के एक्षन करने का वक्त आ गया है विजे साब के साथ तो बहुत बुरा हुआ यार ये बात सुनकर हम खुश हुए तुम भी मानते हो ना मानता तो हूँ लेकिन आपकी तारी मैं विजे का दादा हूँ ओ दादा जी मेरे पोते से सारे लोग जलते हैं उन्हें डर लगता है कि ये कहीं मेजर बन जाएगा ना बिल्कुल बनेंगे सर हाए मेरे ज़ोन बुरापे को तुमने और भी जवान कर दिया है खुश कीता ही उसके बाद वो कहते हैं कि L financial gonna है करेंल से ब्रिगेडियर बन जाए गा ब्रिगेडियर के बाद ब्र बड़ा ओफीसर बनेगा उससे बड़ा ओफीसर वैंका उस मुझे तो पता नहीं सर आप बताएए न क्या करते मैं नमूने के तौर पर तुम्हें बताता हूं उधारन के तौर जी तुम मुझे अपनी चाबियां तो यह लीजिए सर तो मैं तुमसे यह चाबियां लेता इस तरह उसके बाद मैं भटा फट जाकर ताला खोलता इस तरह उसके बाद दर्वाजा खोलता इस तरह तता जी एक्शिन के लिए तेग्यार हो जाओ कैसा रहा नमूना वाह क्या नमूना है सर अब इसके बाद पता है मैं क्या करूँगा क्या करेंगे सर मैं इसे एक पिस्तॉल दूँगा पिस्तॉल देंगे और कहूँगा भाग पोते खबरदार जड़ा भी हरकत की तो भून के रख दूँगा जान जान में साथ जरूर गड़बढ है आईए विजे तुम्हें पता है के मेरे एक ही ओडर से क्या हो सकता है गोलियों की बरसास हो सकती है मैं चल्ली चल्ली हो सकता हूँ लेकिन आप ऐसा करोगे नहीं क्योंकि अलीशा मेरे कभजे में है अगर गोलिया चली तो सबसे पहले में अलीशा को मारूगा अगर यह मरा तो इसका भाई वलीशा मंत्री जी के बेटे को जिन्दा नहीं छोड़ेगा नहीं करणल अपने फौजियों से कहो के अथिया डाल दे मेरे बेटे को कुछ नहीं होना चाहिए सर यह मेरा दावा है और वादा भी मैं सब को छुड़ा कर लाओंगा और अलीशा को उनके हवाले भी नहीं करूंगा मेरा विश्वास कीजिये सर मैं अपने आपको खुद आपके हवाले करूंगा फिर चाहे फासी भी लगवा दे कोई गम नहीं होगा नहीं बोते फासी तो कबूतों का लगती है धरती मा के सपूतों को तो विजे की जैमालाएं पहनाई जाती है चलो चलो बैठो चलो गुल्रोश चलो चलो बगवान इनके रक्षा कदना बगवान दादा जी यह हमारे हर मुश्किल ताले की चावी है मत भूलो पोते इसका पहरेदार मैं हूँ चलो गुल्रोश कहां विजे कहां हर ठिकाना तो ढूंड मारा है वली शाने पता ने उन्हें का छुपा रखा है कमभक्त मोबाइल फोन पे भी शीतल से कॉंटाक्ट नहीं हो रहा खेर कही ना कही तो मिलेगी चाहे पाताल की गहराई में क्यों ना हो हम शीतल को ढूंड निकालेंगे चलो यह मोबाइल फोन खराब है विजें से कॉंटाक्ट नहीं हो रहा अब क्या होगा अरे खुल गया खुल गया ताला खुल गया हैरपीन से ताला खुल गया दुनिया में कोई ऐसा ताला नहीं जो बिंदिया की हैरपीन से ना खुले अफ्रुपी ही रुके, मैं बाहर जाकर रास्ता जून कर आती हूँ बेटी दुम दादा जी, मैं इन बेवकूफों की बेवकूफी से फाइदा उठाना अच्छी तरह जानती हूँ छोड़ दो मुझे आत में आया हुआ हूर को कान छोड़ेगा हुजूर बली चाह वल्ला कितना खुपसूरा तेरा शहा हुआ बदन है यह चश्म बतूर हमारी फॉच तुम्हें नहीं छोड़ेगी तुम्हारा फॉच हमारा यह बंगला कुल फार्म बारा मुला से आगे पाकिस्तान बॉर्डर पर है एक कदम भी आगे ले जाएगा तो पाकिस्तान पहुच जाएगा और फिर यहां पर आएगा भी कान यहां चारो तरफ बारूद और माइंस बिचा हुआ है जो भी आने की कोशिश करेगा उड़ जाएगा समझ गया गुल्बदान हली शाह तुस्तानाई तुस्तानाई आज से पहले हमने तुमको कभी नजर बरके देखा ही नहीं था हम तो इस दोके में था कि रोश्णी से ज्यादा खूबसूरत कोई है ही नहीं चला खाट कुल्बदान तुम चाहते क्या हो बलिशा हम तुमको चाहता है तुमको अपना मलिका बनाना चाहता है अपना शरी के हयात वह भी आज इदर आओ यह देखो इस नेरा पुशाद देखता है यह दाज देखता है यह सब हमारा मलिका के लिए यह उस उस कमख़त रोशनी का तक्दीर में नहीं था अब यह सब तुम पे लिगा तुम वली शाह सनो अगर दस मिनिट का अंदर यह बोशाग बेनकर तुम नीचे नहीं आया तो खुदा का कसम हम उमसाब को खत्म करतेगा संचे ठीक है मुझे तयार होने का वक्त हो लेकिन सिरफ तस मिनिट लौल विला कोट पेट्रोल को भी यही खतम होना था अब क्या करें हलो हलो विजे हलो शीतल हम विजे बोद रहा हूं कहा हो तुम दोग विजे विजे हम यहाँ वलीशा की कैद में हैं मगर कहा हम इसक बारा मुला के आगे पाकिस्तान बॉर्डर की पास गुल्फाम बंगले में हैं बारा मुला से आगे पाकिस्तान बॉर्डर गुल्फाम बंगला मैं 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 जानता हूं ठीक है विजे ध्यान से पंगले के चारों तरफ बारूत बिचा हुआ है और माइन्स खुदी है तुम उसकी फिकर मत करो हमारे वहां पहुंचते तक तुम उनका जितना वक बरबाद कर सकती हो करो यह तुम मुझ पर छोड़ दो बशीदल हम लोग बारा मुला पहुंचे के पहुंचे ओके बाई यह बारा मुला मेरी जहन में पहले क्यों नहीं है तुम यह जगा जानते हो वाली शाह समझता कि मुझे नहीं मालूम यह कि मैं यह जगा जानता हूं वहां पहुंचने के दो तरीके हैं एक पाहड़ी के उपर से और पाहड़ी के पीछे से ठीक है एक रास्ते से तुम जाओ और दूसरे से मैं ठीक बात है लगता है जंडे को इस्तवाल करने की घड़ी आ गई है सुभान अल्लाः अब उदर से अमारा बाही आएगा और इदर से मौलवी साथ अमारा निकाह पढ़ा ले नहीं ये नहीं हो सकता शीतल दीदी बाबू की अमानत है क्या सारा जंडा मेरी वज़े से है न लो मैं आ गई रोशनी जब से इस तराशे हुए बदन वाली शीतल को देखा है तब से हम ने अपनी जिंदगी से तुम्हेरा कनेक्शन काट दिया अब तुम रोशनी नहीं हमारे लिए सिर्फ एक पुचा हुआ पलभो एक टिम्टिमाती हुए मौंबती अरे क्या हुआ रोशनी का बंद वस करो फिकर मत करो रोशनी फिछे आता ही होगा सच हाँ क्या बाते हो रहे थी कुछ नहीं मैं रोशनी को सिर्फ ये कह रही थी कि जो होना था वो हो चुका अब जो होना है वो होके रहेगा क्या बात कही है रोशनी भी आ गई जरा इस मौंबती के लिए पाओं के जिवर तो लना इस पर खड़ी हो जा पाओं में ये नोकिला लोगा चुबेगा तो खून बाएगा और जब खून बाएगा तो बहुत तकलीफ होगी फिलो ये मौंबती लो पर इसको बुझने मत देना अगर ये बुझ गई तो सब को खत्म कर दिया जाएगा तुमारे उस वोजी विजय को भी नहीं इस पर खड़ी हो जाओ ये जुरिम है वलीशा की हुकूमत में सब जायज है वलीशा तुम्हे अपने दादाजी की फिकर है कर नहीं नहीं वलीशा इस पर मैं खड़ी रहूगी और ये मौमपत्ती मैं बुशी नहीं दूँगी आज जशन का दिन है शादी से पहले तुमें नाश्ते गाते देखना चाहते हैं हमारा कई न मानती जाओ शादी में तुम्हारे दादा को भी शामिल किया जाएगा और हा नाश्ते गाते वक्त तुम्हारे सर पर इस ताज का बोज ना हो तो बहतर होगा हुक्म की तामील हो मुम्बतिये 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 नि बोल मुम्बतिये मुम्बतिये नि बोल मुम्बतिये तेरे संग क्या-क्या बिती बोल सक्षिये तेरे संग क्या क्या बिती बोल सक्षिए नि बोल बोल सक्षिए तेरे संग क्या बोल सक्षिए कितना तु जल्ली एक घूच में रुपां की नदिया जानी कैसे तूने पीली काहे को तु अंपिती जाए सक्षिए काहे को तु अंपिती जाए सक्षिए मुंबती जाए सक्षिए मुंबती जाए मुंबती जाए अपनी आशू अपना ही आचल रे पागल है तू बिल्कुल पागल तेरे रूने में सब की दुख है तेरे दुख में कोई ही नशामिल है काहे को तु खोलती जाए सक्षिए काही को तुघुलती जाय सक्थिये नी जाय सक्थिये मूम्बतिये मूम्बतिये ये कान द रूश्मन आ गया लुँखा हलो हलो विजे हमें विजे बोल रहा हो शीतल विजे तुम यह पहुंच चूकी हो यह इन लोगों को पता चल चुका है धोका हलो हलो शीतल वली शा के साथ धोका जहरीली नागन अब तू जहरीली क्यास से तडब-तडब कर मारेगी जहरी ली क्या से, चल्ट! Oh my god मरोगी, यही मरोगी Hanif, क्या शुरू करो? जी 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 हमारा बाई अलीशा को फौजी विजए भगा कर ले गया लेकिन उसने ऐसा करके तुम साब की जिंदगी पर मौत की मौर लगा दिया है मैं तुम लोगों को ऐसी मात मारूंगा जब पूरे हिंदुस्तान के लिए सबख होगी शीतल कहां है शीतल वो बिचारी तो एक एक सांस के लिए दड़ रही है एक एक सांस के लिए एक घंटे के अंदर वो दम तोड़ देगी वलीशा उससे पहले तू मर जाएगा मर गाए मुझे मारने वाले तुझे मारने वाला भी जिन्दा है हतियार फेंको सब हतियार फेंको हतियार फेंको अपने आदमी उसे कहो इन्हें खोल दे खोल दो है सबको खोल दो खोल दो लांग लिव इंडियन आर्मी एंड लांग लिव विजय अब आई शरम ठीक है बाबू और एक है तू मंद्री का बेटा भाड में क्या मैं और भाड में क्या मंत्री शीतल कहा है मैंने पूछा शीतल कहा है शाबाश रशीदा शाबाश रशीदा शाबाश ए रशीदा भून डाल इसको कुरूश मेरी बेहन नूर के कातिल बहुत शीतल कहा है भून गुल्रोश मुष्या रूख्या ब्लाव मुष्या रूख्या भाड में मारना हम दोनों का फैसला तु होनी तो पहले कैसा अरे बात का फैसला तुम्हारी कौक में मेरा पाप बल रहा है मेरी कोख में एम सोरी मेरी कोख में तुम्हारा पाप कर रही है मैं नौ मैंने अमरिका था और चार महने का बच्चा तुम्हारी पेड ऐसे हो सकता है ह्कार च्टral बोल रही है अगर मेरे पास बंदुक होती तो मैं तुम्हान रंख 느ता बंदुक लाओ, लो, चाबा, ये क्या करें तो, लेको अभी बादू लोश्नी, लोश्नी रोश्नी, रोश्नी बाबू, अभी है रोश्नी, बोच चलिये नहीं रोश्नी जाओ बाबू, शीतल दीदी को ढूंद कर बचालो जाओ बाबू, आपको ये जंग चीतनी है रोश्नी, रोश्नी रोश्नी जाओ बाबू रोश्नी हाँ मुझे ये जंग जीतनी है ये भोजी चलो, अट चम्मा हर रंग में चलती है सहर होने तक चलो दर ये ठोस ठोस पटागे का तमाशा बहुत हो ग्यारे फकीरा राकेट लांचर लगा और उला दे इन सबको उला दे सबको फकीरा जै हिंद करनल ज्यानचंद जै हिंद मौहंदास तुम आ ज्यानचंद अपने पोते के नक्षय कदम पर हूँ बोल वली शाह शीतल कहा है तो यह है वली शाह मैं जरा इसका कोट मार्शल तो कर लू बोल शीतल कहा है बोल शीतल कहा है वली शाह कुल्रोश तुम ठीक हो ना हाँ मैं तुम ठीक हूँ तुम यह कैसे जहां तुम बाह मैं तुम जैसे पापी बेटे की मौत बात के हाथो ही होनी थी आज मेरे सर से तुमारे पापों का करजा उतर गया अब क्यों जो कली क्यों अरे वावावावाव तेरे हाथ में भी बंदूख है मेरे हाथ में भी बंदूख है फिर यह ले मेरी बंदूख और यह दे तेरी बंदूख अब मेरे हाथ में भी बंदूख है तेरे हाथ में भी बंदूख है फर कितना है ति वो बंदूख खाली है और यह भरी हुई है जो तेरे जिए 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 जाओ तुम अपनी शीतिल को बचालो मैंने देख रहूंगा जाओ आपलो को समाली है। मेरी बेटी मिल गई मेरी बेटी नहीं हमारी बेटी का हो ग्यानचन मैं हाथ नहीं मिलाता गले मिल जाओ विजय ने कमाल कर दिया पोता किसका है कर दो किषिए तो कि वाली शाह कि यह वही जंडाय चिस से तूने मेरी बेहन नूर को मारा था आज मैं तुझे इसी से मालूगा यह लीजिये आपक कैदी अली शाह मैंने आप से वादा किया था ना सर सब को छुड़ा कर लाओंगा और आपका कैदी भी आपको वापस करूँगा अब चाहिए आप मेरा कोट माशिद कर लीजिये थैंकी विजे थैंकी बेरी मच्च मैंचिन नॉट विजे मुझे तुम पर फकर है और और मुझे फकर है इन सब पर मुझे फकर है अपने दादा पर दादा दे ग्रेट इस दादा दे ग्रेट दादा दे ग्रेट नहीं इंडिया दी ग्रेट इंडिया दी ग्रेटेस्ट इसी लिए सब मिलकर बोलो जैहिंद जैहिंद हूँ है हूँ हूँ झाल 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 झाल